नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालुमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org नई सुभा Android Learning Podcast में खुशाम दी मेरा नाम है मरिया मसद जिस तरह हमने पिछले दो पॉट्कास में वाट्सअप के हवाले से बात की थी हमरा आज का पॉट्कास भी वाट्सअप के ही हवाले से है आज हम ये सीखेंगे किस तरह आपको ये मालूम हो सकता है कि आपने किसी भी चैट में कौन सा वाइस मैसेज सुन लिया है और कौन सा नहीं सुना चैट में मूव किस तरह किया जाएगा ये किस तरह हमें पता चलेगा कि हम अभी वाट्सअप चैट में किस मैसेज पर मौजूद है क्योंकि नए यूजर के लिए अंदाजा करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो आज हम ये सीखेंगे वाट्सअप ओपिन करती हूँ वाट्सअप ओपिन करने के बाद हमें वाट्सअप में लेफ्ट टू राइट स्वाइप करना होता है आगे जाने के लिए अगर हमें प्रिवियस चैट पर जाने किसी की यानि हम लेफ्ट टू राइट स्वाइप करकर के आगे चले गए हैं और हमें वापिस पीछे वाली चैट पर आना है तो हम उल्टा स्वाइप करेंगे राइट टू लेफ्ट यानि सीधे हाथ से उल्टे हाथ की तरफ स्वाइप करना शुरू करेंगे तो हम पीछे वाली चैट पर आ जाएंगे आगे जाने के लिए हम उल्टे हाथ से सीधे हाथ की तरफ स्वाइप करेंगे तो हम आगे वाली चैट पर जाएंगे अब यहाँ पर मैंने एक चैट ओपन करनी है सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती हूँ कि किसी भी चैट के नाम के साथ-साथ एक दफ़ा और उसका नाम आ रहा होता है जैसे पहले उसने बोला ब Laz में सुखन आगे उसने लास्ट मेसेज का टाइम बतायो और आगे नमबर बताने लगा जिसका लास्ट मेसेज आया उस ग्रोप में उसका नमबर सेव turtle आ रहा था उसके बाद मैं दुबारा स्वाइब किया लेफ्ट टू राइट तो बसमे सुखन बटन बोला उसने हर चैट के साथ यही होगा पहली दफ़ा उसका नाम लेगा उसके बाद उसके नाम के साथ बटन बोलेगा तो हम यह देखतें कि इन दोनों में फर्ट क्या है जहां पर सिंपल सिर्फ चैट का नाम लेगा तो उस पर डबल टैप करने से चैट ओपन होगी लेकिन जहां पर बटन बोलेगा चैट के नाम के साथ तो वो चैट ओपन नहीं करेगा हम देखतें उसमें कौन से आप्शन आते हैं बज में सुखन बटन इस पर डबल टैप किया मैंने प्रोफाइल फोटो बटन यानि के ये बटन इस पर डबल टैप करूंगी तो इस ग्रूप पर जो भी प्रोफाइल पिचर लगी वी है वो स्क्रेंड पर शो हो जाएगी उसके बाद ग्रूप का नाम लिया है फिर मैसेज कॉन्टेक्ट का उप्शन है अब इन्फो बटन है अब इन्फो बेडबल टैप करती हूँ मैं अब यहां पर ग्रूप के नाम के साथ बताया गया है कि यह ग्रूप किस नंबर के थ्रूप बनाया गया है और किस स्टेट पर बनाया गया है इस ग्रूप की डिस्क्रिप्शन यहां से हम देख सकते हैं यह इसकी डिस्क्रिप्शन है यह बहुत काम को अप्शन है यह हेडिंग है इससे आगे चलते हैं त्वेंटी तू आडियो टो लेज़ आई आडियो ये तमाम आडियो विडियो इस ग्रूप में जो आई ही आई है, वो शो नहीं रहे हैं यानि के हम यहाँ से भी चैक कर सकते हैं कि उस ग्रूप में कौन-कौन ≥artet & वीडियो्स आई है बजाए इसके कि हम गुरूप में जाकर स्वाइब करकर धूंडे इतने सारे वोइस मेसेज़ेस में वीडियोस भी होंगी पिच्चर्स भी होंगी आडियोस भी होंगी जो काम की हो सकती है तो हम वहां से धूने 200-400 मेसेज़ेस के अंदर तो हम यहां से भी उनको बहासानी सुन सकते हैं यहां से हम गुरूप का नाम भी चेंज कर सकते हैं यह मीडिया लिंक्स एंड डाक्स इस ओप्शन को आपको देहान से समझना है क्योंकि यह बहुत काम का ओप्शन है आपने इन्फो में आने के बाद मीडिया लिंक्स और डाक्स वाले आप्शन पर डबल टैप करना है उसने अभी हैडिंग बोला था लेकिन ये डबल टैप करने से ओपन हो रहा है इस पर डबल टैप करेंगे उसके बाद अब देखते हैं हम इसमें क्या क्या आप्शन है टॉप लेफ्ट से स्वाइप करी हूँ मैं नैविगेड़ आया है पहले फिर ग्रूप का नाम आया है फिर मीडिया आया है अगर अब मैं मीडिया पर डबल टैप करती हूँ यानि केमीडिया सेलायक करती है हूं तो इसके अंदर हम में विडियो मिलेंगी जो इस ग्रूप में आई है ओन्द्री करकी मिलेंगी और पिच्चर मिलेंगी जो इस ग्रूप में आ teachers या लिखा हूँ है Docs पे double tap करती हूँ तो जितने भी documented सूरत में हमाई बास कुछ भी send हुआ है group में वो आएगा यानि कि कोई भी audio file document की सूरत में भेजी गई है या कोई भी text file या कोई भी video file या कोई भी image file कुछ भी document की सूरत में अगर send किया गया है तो वो या document में से मिलेगा हमें उसके बाद links का option है अगर group में links send हुए है किसी भी YouTube के channel का Facebook के page का या किसी भी website का कोई भी link share हुआ है तो वो links हम यहां से देख सकते हैं यानि कि हम इस group को अगर open करके इसमें से ढूणने लगते हैं links को या videos को या audios को तो हमें बहुत time लगेगा हमें पूरा उपर से लेकर नीचे तक चैट में स्वाइप करकर देखना पड़ेगा कितने audios आई हैं कितनी videos आई हैं कितनी काम की pictures हैं कितने links हैं या document अगर कोई काम कायब है तो वो हमें इस तहां देखना पड़ेगा लेकिन हमने यहां पर देखा कि अलग-अलग categories बनी नी है media की category में हमें videos, audios और pictures मिलेंगी docs की category में हमें documents मिलेंगे और links की category में हमें links मिल जाएंगे docs की category में जा आती हूँ यह एक वीडियो है जो document की सूरत में सेंड की गई यह डबल टैप करती हूँ पास बटन पास बटन पास बटन पास बटन पास बटन मौसन नकवी की history के हवाले से वीडियो है तो यह कुछ वीडियो यहां बर document की सूरत में आई ही है अब लिंक्स में चलते हैं जैसे कि मैंने आप लोगो बताया कि लिंक्स जो आएंगे वो हम यह लिंक्स वारे आप्शन में जाकर देख सकते हैं बजाए इसके कि हम पूरी आईशा के नाम की चैट है अब मुझे देखने हैं कि आईशा ने मुझे कितनी वीडियो ओडियो लिंक्स या डॉक्यमेंट सेंट किये हैं सबसे पहले जहां पर आईशा का नाम लिया होगा उससे नीचे आऊंगी स्वाइब करके लेफ टू राइट स्वाइब करके आईशा बटन बोलेगा आईशा बटन पर डबल टैप करूंगी मैं तो उसमें आएगा लेफ टू राइट स्वाइब करने पर इंफो info में जाओंगी तो फिर heading आएगी media, docs and links इसमें जाने के बार documents अलग आ रहा होगा, media अलग आ रहा होगा और links अलग आ रहा होगा इन तमाम options के अंदर बारी बारी जाकर मैं देख सकती हूँ कि documents कौन से आएंगे, links कौन से आएंगे और videos कौन से आएंगे, audios कौन से आएंगे, pictures कौन से आएंगे सिर्फ मसला रह जाता है voice messages का जिनको हम यहां से नहीं देख सकते हैं बाकी pictures, videos, audios, links या documents यह तमाम चीज़े हम यहां से बासानी देख सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं कि हम किसी भी WhatsApp चैट में किस तरह मूव करेंगे और voice messages का हमें किस तरह बता चलेगा कि हमने कौन सा सुन लिया, कौन सा नहीं सुना अब सबसे पहले मैंने बज में सुखन की चैट ओपन की है Navigate up Navigate up से मैं swipe करती हूँ Massive under story under new group more of today सबसे पहले तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि इसमें today, yesterday अगर एक ही दिन गुजरा है तो yesterday आरा होगा अगर आज के messages हैं तो today आरा होगा और अगर yesterday भी नहीं रहा yesterday से भी एक दिन पहले का है तो फिर date show होगी तो आप date से अंदादर कर सकते हैं अगर मैं अब चेक करती हूँ जुम्मे को आज के messages तो यहाँ पर date आएगी 26 और अगरस का महीना आ रहा होगा और 2020 show हो रहा होगा अब मुझे पहले तो इस date तक पहुँचना है इस date पर पहुँचने के बाद अब मैं left to right स्वाइब करूंगी तो उस date का पहला message आएगा उसके बाद और स्वाइब करूंगी आगे message आएगे जहां से yesterday लिखावा आ जाए वहां से मतलब 26 तारी की जो chat थी वो खतम हो गई अब yesterday वाली एक दिन पहले की chat शुरू हो गई है अब yesterday की heading के बाद मैं swipe करती जाओंगी तो सारे messages yesterday वाले दिन के होंगे उसके बाद मैं swipe करती जाओंगी जहां पर today लिखा वाज है का मतलब yesterday खतम हो गया अब आज के दिन की chat स्टार्ट हो गई है dates को yesterday या today ये जो कह रहा होता है इस पर ध्यान रखना है अब हमारे पास पूरे एक महीने के अगर chat रखी हुई है तो first August से chat start हो रही है ये date होगी उससे आगे जब messages देखेंगे उसी date के होगे उसके बाद जब first August की chat खतम होगी तो उसके बाद start होगी 2 August की फिर third August की फिर fourth August की अगर हम रोज बात कर रहे हैं अगर कुछ कुछ दिनों के बाद है तो वो ही date आएगी कुछ दिनों के बाद की तो उन dates को हमने ध्यान में रखना है और फिर अगर आपके आज के दिन से एक दिन पहले का दिन है तो yesterday लिखावा आएगा तब date नहीं लिखी आएगी अगर वो भी दिन गुज़र चुका होगा तो फिर उस पर भी date आजएगी yesterday नहीं आएगा तो पहली चीज़ तो ये समझने की है उसके बाद हम दुबारा से open करते हैं ये option चैट के start में आ रहा होता है इससे आगे swipe करेंगे मुस्तकीम अहमद चैट के उपर नाम लिखा हुए आज सुबा ये आई है साथ बच के इतने मिनट पर और इतने मिनट की ये चैट है तो अब इस चीज़ से भी अंदाज़ा लगा सकते है कि यहाँ पर इसने वोईस मैसेज का time बताया है पहली बात उसने बोला है वोईस मैसेज, आडियो मैसेज नहीं बोला आडियो मैसेज बोला होता मतला वो किसी और recorder से record करके send किया गया है या कोई forwarded audio है तो वो audio की सूरत में से audio बोलता लेकिन अभी ये वोईस मैसेज जो के WhatsApp में आकर voice button से record करके send किया गया तो voice message बोल रहा है उसके आगे time बता रहा है कि ये message इतने minute का है उसके बाद अगला message देखेंगे उसके बाद हमने देखा कि नाम के बाद नमबर बता रहा है क्योंकि नमबर मेरे पास save नहीं है उपर भी जो नाम बता रहा है वो खुद उसके बाद किसी भी message को play करने के लिए आगे आ रहा हुता है इस पर double tap करूंगे तो ये message play हो जाएगा अगर यहाँ पर play की जगा होता डाउनलोड तो डाउनलोड का मतलब है कि अभी ये message आ तो गया है मारे पास लेकिन डाउनलोड नहीं हुआ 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 तो हम double tap करेंगे और थोड़ी तरी के लिए से छोड़ देंगे और डाउनलोड की जगा पर फिर cancel बोलेगा वो डाउनलोड हो रहा होगा और cancel सामने इसलिए आ जाएगा कि हम download नहीं करना चाहते हैं दोबारा cancel करना चाहते हैं पर मतलब कि अभी voice message क्योंकि हमने play नहीं किया हुआ तो वो 0 second पर है जैसे जैसे message play होता है उसके seconds बढ़ता जाता है वो 100% पर भी पहुंच जाता है zero seconds lapsed seek control zero percent zero percent बोल रहा है यह 0 से 100% तक जाएगा तो voice message तब खतम होता है और यह जो seek slider आ रहा है यानि कि इसक स्लाइडर बोलते है जो play बटन के नीचे आता है zero seconds lapsed seek control zero percent seek control इससे seek slider बोलते हैं किसी भी message को select करने के लिए यानि कि हम चाहते हैं कि इस message को हम select करें और किसी और को भी send करें या इस message को हम delete करना चाहते हैं तो इस message पर हम इसकी जो C slider इस पर double tap and hold करेंगे double tap करूँगे और hold थोड़ दर रुख जाओंगे यह pop-up sound आएगा एक यानि कि यह message select हो गया अब मैं bottom right से जहां पर voice button आता है जिससे हम voice message record करते हैं उस पर touch करती हूँ यह इसने voice button बोला इससे मैं left to right swipe करूँगी बज़ाब उल्टे हाथ से सीधे हाथ की तरफ और swipe करूँगी आगे जाऊँगी यानि कि एक message select है reply अब इस message को select करके फिर मैं reply करना चाहती है तो मैं reply डबल टैप करूँगी edit box open हो जाएगा और फिर मैं यह आपर message लिखकर send button जो कि पी के उपर आता है double tap करूँगी message send हो जाएगा star यह star करने का option है किसी भी chat को या किसी भी message को delete फिर है delete यानि कि मैं इस message को जिसको मैंने select किया है तो delete करना चाहती हूँ तो मैं double tap करूँगी delete पर delete message from plus 90 delete from me delete from me अभी यहांबर सिर्फ delete from me आ रहा है क्योंकि यह message में पास पहुँच चुका है और मेरे पास message आया है मैंने किया नहीं है मैं इस वज़ा से मैं सिर्फ इसे अपने पास delete कर सकती हूँ जिसने send किया है उसके पास delete नहीं कर सकती तो यह मेरी यहां पर चैट से delete हो जाएगा cancel करती हूँ यह हमने एक message को select किया था इसी तरह हम आगे आगे अगे अगर हम दो तीन message select करके delete करना चाहते हैं तो हर message के seek slider पर double tap and hold करेंगे तो वह message select होता जाएगा और फिर voice बटन जहां पर है record बटन जहां से हम voice message करते हैं उस पर आकर मैं left to right swipe करूँगी तो आगे done delete reply share forward यह options आ रहे ह कर सकती हूं इसी message को forward कर सकती हूं reply कर सकती हूं इस message पर या इस message को share कर सकती हूं WhatsApp पर या किसी और application के जरीए अब जैसे इस chat पर मुस्तकीम एहमद लिखावा रहा है क्योंकि यह किसी और की तरफ से में पस message आया इस group में अगर मैंने message किया होता तो यहां पर नाम मेरा नही लिखावा आता लिखावा आता यू क्योंकि मैं खुद अपने message को check कर रही हूं तो यहां पर नाम की जगा पर यू लिखावा आता कि आपने message किया है तो इस चीज़ से यह पहचान होनी चाहिए कि message यह आपने किया हुआ है या किसी और का message आया हुआ है जो new users होते हैं उन अंदाजा करना है कि आपके message पर लिखावा आएगा you और दूसरे के message की ओपर उसका नाम लिखावा आएगा यहां से मैंने आपको बताया कि हर message को play करने के लिए उसके नाम के बाद play button आ रहा होता है तीन options होते हर voice message से related एक उसका नाम फिर play button फिर seek slider पहले नाम को देखेंगे आप और नाम के साथ ही सुनेंगे कि time भी बता रहा होगा और duration भी बता रहा होगा message की उसके बाद play button होता है जिससे आप voice message को सुन सकते हैं उसके बाद seek slider होता है जिससे आप voice message को आगे या पीछे कर सकते हैं या इस seek slider पर double tap and hold करके आप इस message को select कर सकते हैं और रिप्लाइ कर सकते हैं इस मेसेज पर अब ये बीच में एक मेसेज आ गया कि नंबर लिखा वा रहे है और इसने ग्रूप की सेटिंग्स को चेंज किया है फिर किसी ने टेक्स मेसेज किया है माशाला अब उस माशाला के नीचे नंबर लिखा वा रहा है कि जिसने ये माशाला का मेसेज किया है टेक्स मेसेज इसने किया होता है उस टेक्स मेसेज के नीचे उसका नंबर लिखावा आ रहा होता है और उसका नाम लिखावा आ रहा है या अल्ला फिर ये मुस्तकीम एहमद ने रिप्लाई किया हुए है और उसके नीचे उसका नाम आ रहा है दुबारा से अब यह देखे हमने देखा कि उपर जो मुस्तकीम एहमद का मैसिज था उसमें वोइस मैसिज लिखा वा रहा है कि वो वोइस मैसिज था और यहां लिखा वा रहा है या अल्ला पे आडियो मैसिज वन मिनिट और कुछ सेकंड का यह मैसिज है और उसके आगे इसका टाइम लिखा हुए कि 8 बस के इतने मिनेट पर मैसिज आया है और आगे ऐम पेम बता रहें जिसने हमें यह पाद़ चल सकता है कि रात में आया है या दिन में आया है आगे आडियो मैसिज के आगे भी प्ले बटन दे रहा है पहले यहालन आद Meine ले उसके बाद प्लेइब उसके यहांसे में प्लेइ करके सुन सकती इस मेंbn को उसके आगे सीक्स लाइसर आ रहा होगा ठीक है उसके आगे forward 2 भी आ रहा है किसी audio message के आगे forward 2 भी आता है यानि के forward 2 पर double tap करूंगी तो आगे chats खुल जाएंगे और तमाम नाम आ रहे होंगे मेरी chats में जो लोग मौझूद है कि किसको forward करना है यह message तो उस पर मैं select करूंगी डबल टैप करके और फिर send बटन मिलेगा मुझे जहां पर voice recording का बटन आता है bottom पर right side पर वहीं पर send बटन मिलेगा जिससे मैं send कर सकती हो message को अब यह जो text message भी लिखाव है इसके उपर भी time लिखाव है कि 838 am पर यह message आया है साहिर है कि यह audio message यह voice message नहीं तो duration तो नहीं आ सकती इस पर लेकिन text message है तो time आ रहा है इसके उपर यह यह जिसने नाम लिखाव है अपना उसने यह text message किया है कि today's poetry और उसने उपर audio भी send की है जिस पर उसमें mention करके message किया कि यह आज की poetry है तो इस तरह हम left to right swipe करके किसी भी chat में move कर सकते हैं और हमें यह पता करना है कि यह message मेरा वाला है या आया है किसी का message इस chat में तो हम play button से उपर जो नाम आ रहा हो उसको देखेंगे पहले तो अगर you बोलेगा तो मतलब you आप हैं लेकिन आप अपना ही message क्यों सुनेंगे दुबारा से आपको जो message आया है वो सुनना है तो आप दुबारा से जूनेंगे अगले message को नाम ले रहा है और duration बता रहा है message की कि एक minute का है उसके आगे आगे आपको left to right स्वाइब करने पर play button मिलेगा तो आप play करके सुन सकते हैं लेकिन अगर आपको पता है कि आपने इतनी duration का message पहले भी सुन लिया है एक minute और कुछ second का message तो आप फिर left to right स्वाइब करके आगे ज तो फिर आप उसको play करके उसे सुनेंगे तो शुरू शुरू में तो आपको इस तरह बार बार duration चेक करके आदर डालनी होगी उसके बाद जब आप यूस्टू हो जाएंगे तो आपको इतना बार बार चेक करना पड़ेगा आपको खुद ही अंदादा हो जाएगा कि आप पर से नीचे की स्वाइब करूंगी तो इस तरह नीचे की तरफ आएगी यानी ऊपर वाई चैड जो है में सामने ने चूरू की और मुझे मुझे चैड को अगे बढ़ाना हUA तो में नीचे से ना पकी सब्सकिक्रां कि कि यह जा रहा है और उसमें एक हम लागा इंगी देखना है कि last message कौन सा आया है तो आप voice button जो होता है आपका जिससे आप record करके voice message send करते हैं जो के bottom right पर होता है तो वहां से swipe करना शुरू करें bottom right से left की तरफ मतब सीधे हाथ से उल्टे हाथ की तरफ अब नीचे से सीधे हाथ से उल्टे हाथ की तरफ स्वाइब करना शुरू करें यह voice message है मैं last में आती हूँ पहले है अब मैं वोइस बटन पर डबल टैप किया वोइस message पर आगई इमोजी के बाद आपकी चैट स्टार्ट होगी जो लास में आपके बास message आएगा न वह इमोजी के बास start अब यह उपड़ जा रहा है मतलब यह उपड़ प्रीवियस messages पर जा रहा है तो इस तरह लास मेंसेज से आप उपर की तरफ जा जा के भी message को देख सकते हैं मतलब लास मेंसेज से आप पीछे की तरफ जा रहे हैं message देखने के लिए अपना तो I hope के आज का podcast आपके लिए बहुत useful रहा होगा और आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा अब मुलाकात होकी फिर किसी podcast में तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए